हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी को मेरे YouTube channel Yum Moms Kitchen में। आज मैं बनाऊंगी rajma के सब्जी। Rajma के सब्जी बिल्कुल ही हम कम सामान में हलवाई जैसे बना के तैयार करती हूँ। तो चलिए झटपट से कम सामान में कैसे बनाते हैं मैं दिखाती हूँ आपको। तो सबसे पहले हम rajma को ओवरनाइट तक भिगो के रख देंगे। देखिए कितना बड़ा बड़ा फूल के मेरा हो गया है। ये कुछ हम सब्जी काट लिए हैं, तीन प्याज काट लिए हैं, एक शिमला मिर्ची काट लिए हैं, तीन टमाटर काट लिए हैं, कुछ लहसुन की कलियां हैं। तो चलिए पहले हम rajma को बॉईल कर लेते हैं। छोटा गिलास से हम दो गिलास पानी डाल देंगे। इसको चार सीटी लगा लेते हैं। तब तक चलिए हम मसाले की तैयारी करते हैं। तो हम पहले टमाटर का प्यूरी बना लेंगे। टमाटर आप ऐसे भी डाल सकते हैं, लेकिन प्यूरी बना लेने से बिल्कुल अच्छा से मिक्स सब्जी हो जाता है। ग्रेवी जो है वो पूरा अच्छा से बना रहता है। तो इसको हम चलिए पीस के रेडी कर लेते हैं। देखिए हमने पीस लिए। अब ये कुछ मसाला ले लिए हैं। एक चम्मच जीरा है, गरम मसाला का कुछ खड़ा है, कस्तूरी मेथी है, धनिया पाउडर एक चम्मच, जीरा पाउडर एक चम्मच, हल्दी पाउडर एक चम्मच, एक गरम मसाला एक चम्मच, एक चना मसाला एक चम्मच। अगर आपके पास हो तो डालिए, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब देखिए मेरा बॉयल हो गया। देखिए दिखा दे रहे हैं, देखिए देखिए बिल्कुल ही एक दो तो अच्छा से गल गया है, ये भी अच्छा से पक गया है। हम ज़्यादा इसको गलाए नहीं हैं। तो इसको एक बड़ा बाउल में हम निकाल लेंगे। अब एक कढ़ाई हम चढ़ा देंगे। अब इसमें हम चार से पाँच चम्मच तेल डालेंगे। तेल को गरम हो जाने दीजिए। फिर हम इसमें दो तेज़पत्ता डालेंगे, जीरा डालेंगे, खड़ा मसाला जो था गरम मसाला का, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ा इलायची, एक छोटा इलायची, दो चार काली मरीच, एक लौंग। फिर इसमें अदरक और लहसुन का हम पेस्ट जो कूट के बनाए थे वो डाल देंगे।
इसको भी हम गोल्डन ब्राउन कर लेते हैं, फिर हम प्याज डालेंगे। प्याज को भी हम अच्छे तरीके से भून लेते हैं दो तीन मिनट। इसको भी हम गोल्डन ब्राउन कर लेते हैं। देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया। अब इसमें हम चलिए मसाले डालते हैं। तो कस्तूरी मेथी हम डालेंगे, फिर धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, सारे मसाले हम इसी में डाल देंगे। अगर तीखा आप ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो मिर्ची पाउडर ज़्यादा भी डाल सकते हैं। हम एक चम्मच डाले हैं, सब मसाला एक एक चम्मच है। अब इसको हम दो मिनट पका लेते हैं। अच्छे से भून लेंगे, थोड़ा सा हम पानी डाल के दो मिनट पकाएँगे। नहीं तो मसाला मेरा सूखा है तो जलने लगेगा, इसलिए थोड़ा पानी डाल के अगर मसाला को पकाइएगा तो बहुत अच्छा ही इसका फ्लेवर निखर के आता है। प्याज भी मेरा अच्छा से गल जाएगा। अब इसी के साथ साथ हम टमाटर का प्यूरी डाल देंगे। इसको भी हम दो तीन मिनट भूनेंगे अच्छे से, जब तक कि ये अच्छा से इसका सोख ना ले पानी। इसको अच्छा से देखिए पक गया मेरा, टमाटर का पानी भी अच्छा से सूख गया है, प्याज भी मेरा गल गया, तेल छोड़ दिया तो सारे मसाला भी अच्छा से पक गया है। तो इसी में हम ये मिर्ची डालेंगे। शिमला मिर्ची इस समय डालने से क्या है कि थोड़ा सा इसका फ्लेवर ज़्यादा रहेगा। अगर पहले भी डाल देते तो ये पूरा उसी में गल जाता। तो इस समय अगर डालेंगे तो थोड़ा क्रंची बना रहेगा। तो फ्रेंड्स, एक बार इसे शिमला मिर्ची के साथ आप ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। आपसे कैसी बनती है ज़रूर बनाइएगा। आपको खाने में कैसा लगा वो भी हमें ज़रूर बताइएगा। अब इसमें हम rajma को डाल देंगे। अब अच्छे से मिला लेंगे। एक कप पानी डाल दिए, एक कप हम और पानी डाल देंगे। स्वाद के अनुसार हम नमक डाल देते हैं। छोटा चम्मच से हम दो बार नमक डाल दिए। पानी थोड़ा कम लग रहा है तो थोड़ा हम और पानी देंगे क्योंकि अच्छे से मेरा पक जाए। अंदर तक मसाला में भी मेरा मसाला अंदर तक चला जाए। इसको अच्छे से हम पाँच मिनट खौला दिए। देखिए बिल्कुल Rajma के अंदर तक मसाले का फ्लेवर चला गया होगा तो इसको मिक्स कर देंगे। देखिए, अब थिकनेस आप ग्रेवी का देख लीजिएगा, वो अनुसार आप रख सकते हैं। देखिए, बिल्कुल पक गया है। अगर मैश करना है तो आप मैश भी कर सकते हैं। अगर दानेदार खाना चाहते हैं तो आपका मर्ज़ी के ऊपर, लेकिन हमको दानादार पसंद है। पक तो गया है, लेकिन दानादार जब प्लेट में डालने से अच्छा लगता है। अब दबा जाने से थोड़ा खाने में, दिखने में अच्छा नहीं लगता है। तो दिख रहा है अच्छा। तो आपको जैसे सुविधा हो उस तरह से, आपको जैसे पसंद हो उस तरह से आप बना सकते हैं। देखिए तो चलिए अब इसे हम सर्व करते हैं। तो इसे एक बाउल में हम डाल दिए। ऊपर से आपके पास धनिया पत्ता हो तो डाल दीजिएगा, मेरे पास नहीं था तो हम करी लीफ एक डाल दिए हैं। तो फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.